हाय गाइस, मैं हूं प्रीति और आप सभी का हेल्थ टिप्स में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के video में जानेंगे कि एक कमेंट आया था मुझे, उसमें कहा गया था कि जैसे मेल को erection होता है तो क्या फीमेल को भी erection होता है क्या? तो आज का video इसी टॉपिक पे होने वाला है। जो video है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए video शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ कहना चाहती हूँ, इस टॉपिक पे जो आंसर है यस, दोनों को होता है। और ये कैसे होता है, कब होता है और क्या-क्या चीज़ें इसमें होती है, चलिए जानते हैं। फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं मेल्स में जब उनको है ना इंटीमेट होने का मन करता है तब उनके उनका दिखता है, क्योंकि उनका जो पेनिस है वो इरेक्ट हो जाता है। उस टाइम पे वो हार्ड हो जाता है, खड़ा हो जाता है और रेडी हो जाता है इंटरकोर्स के लिए। फ्रेंड्स ये तो हो गई मेल्स की बात। अब जानते हैं फीमेल में अगर आप देखा जाए तो अगर फीमेल, फ्रेंड्स ये तो हो गई मेल्स की बात। चलिए जानते हैं फीमेल्स में। मेल्स में देखा जाए तो हंड्रेड परसेंट अगर erection हो रहा है तो फीमेल में टू हंड्रेड परसेंट erection होता है परसेंटेज वाइज। फ्रेंड्स ये जान के तो आप हैरान ही हो गए होंगे, टू हंड्रेड परसेंट यस। मेल के केस में ना वो दिखता है क्योंकि वो एक्सटर्नल होता है, बस फीमेल के केस में वो दिखता नहीं है। फ्रेंड्स क्या होता है जब फीमेल के मन में फीलिंग आती है, जो अपने आप को इंटरकोर्स के लिए रेडी करती है, तब उसके जो erection होती है वो टू हंड्रेड परसेंट होती है। और क्लिट में जो क्लिट होता है ना वो एक मटर के दाने जितना ही होता है, जो कि बाहर से ज़्यादा दिखता नहीं है पर अंदर से वो सौ गुना ज़्यादा बड़ा होता है। फ्रेंड्स देखा जाए तो मेल में सिर्फ उस उनकी जो सेंसेशन है सिर्फ पेनिस पे होती है और फीमेल में ना वो जो क्लिटोरिस है उससे उसके अलावा पूरे पार्ट में सेंसेशन रहता है, इसलिए वह ना वो छोटा सा दाना पूरा पहाड़ की तरह रहता है जब वो उसे फीलिंग आती है तब। इसलिए फ्रेंड्स ट्वेंटी परसेंट जो वजाइनल है होल उससे है ना फीमेल प्लेजर पाती है, बाकी एटी परसेंट क्लिटोरिस से पाती है। जब है ना फीमेल स्टिमुलेट होती है ना तब उसके जो क्लिटोरिस है वो अपनी साइज़ में डबल हो जाता है, उसके अंदर भी ब्लड सर्कुलेशन ज़्यादा हो जाता है और वो मटर के दाने जितना होता है उससे भी डबल हो जाता है, उसमें सूजन आ जाती है। बाहर से दिखता नहीं है पर अंदर से सूजन आ जाती है। इसके वजह से जब इंटरकोर्स होता है तो वहाँ पर घर्षण की वजह से वो ज़्यादा स्टिमुलेट होता है, इसके वजह से जो फीमेल भी है उसमें प्लेजर पाती है। फ्रेंड्स इतने छोटे से video में आपको समझ में आ गया होगा कि है ना फीमेल इलेक्शन erection जो है वो कैसे होता है और कहाँ होता है, वो किस तरह से होता है। आज का video जो है यहीं तक था। होप सो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा रहेगा प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट video में। मैं पिया Prince, यहाँ तक video देखा था, धन्यवाद। चलिए बाय।